नमस्कार मित्रों, आप लोगों का Krishna Dubey maths educator के इस यूट्यूब चैनल पे स्वागत है। काफ़ी दिनों के बाद हम लोगों की आज मुलाकात हो रही है और आज का जो ये सेशन है वो उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग द्वारा आयोजित की जाने वाली एलटी ग्रेड मैथमेटिक्स टीचर की को ध्यान में रखते हुए ये सेशन डिज़ाइन किया गया है। आज जो हम लोग टॉपिक डिस्कस करेंगे वो रियल एनालिसिस का टॉपिक करेंगे, ठीक है। तो क्लास स्टार्ट करने से पहले मैं उन लोगों को बहुत बहुत बधाई देना चाहता हूँ जो लोग टीजीटी और पीजीटी में सेलेक्ट हो चुके हैं, और उन लोगों से ये कहना चाहता हूँ जिनका कुछ मार्जिन से रुक गया कि आप निराश नहीं हो, सामने आपके वैकेंसीज़ हैं, आपकी तैयारी है, और चूँकि जिसका सिलेक्शन होता है हो सकता है कि वो उसने हमसे कुछ ज़्यादा अच्छी प्रिपरेशन की हो, इस कारण उसका सिलेक्शन हुआ, या प्रेजेंस ऑफ माइंड की भी बात हो जाती है। तो आप उन चीज़ों से डिसअपॉइंट नहीं होंगे क्योंकि आपके सामने एलटी ग्रेड है, बहुत जल्द केंद्रीय विद्यालयों में भी वैकेंसीज आने वाली हैं, तो आपके पास अपॉर्चुनिटीज हैं, आप उसे यूटिलाइज़ करिए। सो रियल एनालिसिस, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग समझते हैं आ, जो ये टॉपिक होगा रियल एनालिसिस, इसमें बेसिकली LT grade mathematics में हमको सीक्वेंस और सीरीज पे वर्क करना है, ठीक है। कुछ टेस्ट होते हैं, उन टेस्ट के बारे में आप लोगों को पता होना चाहिए, कुछ डेफिनेशन होती है उसके बारे में अच्छे से पता होना चाहिए, उन्हीं पे बेस्ड क्वेश्चन आते हैं, बहुत इजी लेवल के क्वेश्चन रहते हैं, ठीक है। और बहुत जल्द मैं एक दिन एक डेडिकेटली क्लास लेके आऊँगा जिसमें सिलेबस, वैसे मैंने एक क्लास में पिछली किसी क्लास में मैंने डिस्कस किया हुआ है एलटी ग्रेड का सिलेबस, आप वीडियोस को जाके देखोगे, बट एक मैं फ्रेश क्लास लेके आऊँगा जिसमें मैं सिलेबस पूरा डिस्कस कर दूँगा, रियल एनालिसिस में क्या पढ़ना है अपने को और calulus में क्या पढ़ना है, ठीक है। तो बट आज की क्लास एकदम बेसिक्स रहेगा रियल एनालिसिस का, ठीक है। स्टार्टिंग है कि अपने को रियल एनालिसिस को पढ़ने के पहले क्या-क्या चीज़ें अपने को जाननी चाहिए, ठीक है। तो आइए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे महत्वपूर्ण होता है रियल एनालिसिस में सीक्वेंस।
ठीक है, सीक्वेंस। अच्छा, आपको ये क्लासेस और अच्छे से समझ आएंगी जब आप फंक्शन सेट थ्योरी अच्छे लेवल से कर पाओ, करे रहोगे, ठीक है। तो अभी मैं एकदम फ्रेशर्स हो तो आपको रियल एनालिसिस में थोड़ी सी दिक्कत होगी क्योंकि आपको फंक्शन बहुत अच्छे से आना चाहिए, ठीक है। डोमेन क्या होता है, रेंज क्या होता है, कोडोमेन क्या होता है, ठीक, सेट में क्या होता है, सिंगलटन सेट क्या होता है, ये सारी चीज़ें अगर आपको पता होंगी तो आप आसानी से इस चीज़ को समझ पाओगे। बहुत इजी सा टॉपिक होता है, बट ये है कि इसमें कुछ, अ, टर्म्स होते हैं और उनके बारे में अगर आप जानते रहोगे तो अच्छे से कनेक्ट कर पाओगे इस टॉपिक में, ठीक है। सो, अ, सीक्वेंस के बारे में अपन लोग बात करते हैं कि सीक्वेंस होता क्या है। तो सीक्वेंस कुछ नहीं, सीक्वेंस एक स्पेशल टाइप का फंक्शन होता है, ठीक है। तो थोड़ी सी मैं इस पे डेफिनेशन इसकी लिख लूँ, ठीक है। तो सीक्वेंस क्या होता है सर? तो sequence is a special type of function, ठीक है, हुज डोमेन इज, अब यहाँ एक टर्म आ गया डोमेन, ठीक है, is set of natural number, ठीक है। तो <clears throat> समझना, जो सीक्वेंस होता है वो एक स्पेशल तरीके का फंक्शन होता है, ठीक है। एफ फ्रॉम, और उसका जो डोमेन होता है वो क्या होता है, नेचुरल नंबर, ठीक है। अच्छा, उसकी रेंज क्या होती है, या आप ये मान के चलो कि, अ, अम, रेंज में हम लोग कह सकते हैं कि कुछ भी रहे, ठीक है। अभी हम लोग रियल एनालिसिस में केवल रेंज जो होगी वो अपनी रियल नंबर होती है, लेकिन यहाँ पर फिलहाल सीक्वेंस के बारे में जब बात करते हैं तो अभी रियल एनालिसिस को बाद में देखते हैं, पहले हम ये देखते हैं कि ये सीक्वेंस होता क्या है। तो जो इसका रेंज होता है, अब बहुत से लोगों को रेंज में दिक्कत होगी तो इसलिए आपको फंक्शन ढंग से आना चाहिए, ठीक है। जो इसका रेंज होता है, रेंज में भी एनी सेट, रेंज जो होगा वो कोई भी सेट हो सकता है। मैं यस से इसको अगर दिखा दूं, ठीक है, कोई भी सेट होता है। सेट का मतलब ये हो जाता है कि सेट ऑफ रियल नंबर्स हो गया, सेट ऑफ कॉम्प्लेक्स नंबर हो गया, सेट ऑफ वेक्टर्स हो गया, ठीक है। ये सब कुछ आपका सीक्वेंस कहलाएगा। इतनी बात क्लियर हुई, ठीक, ओके। जैसे मैं एक एग्जांपल ले लूं, सपोज करो F N is equal to one by N, ठीक है, वन बाई एन ये जनरल टर्म को रिप्रेजेंट करता है, ये सीक्वेंस के sorry general term of sequence, ठीक है, ये सीक्वेंस का जनरल टर्म को रिप्रेजेंट करता है, ठीक है। इसको एफ एन से दिखाते हैं, एक्स एन से दिखाते हैं, X N is equal to one by N, ठीक। अच्छा, एक चीज़ का ध्यान रखना कि सीक्वेंस में महत्वपूर्ण सी बात ये होती है कि इसका जो डोमेन होता है वो नेचुरल नंबर लेना होता है। केवल और केवल आपको यहाँ पर जो भी इनपुट डालोगे वो कैसा नंबर रहेगा, वो नेचुरल नंबर होना चाहिए, मतलब वन टू थ्री फोर इस तरीके के नंबर होने चाहिए, ठीक है। और उसका जो, अ, रेंज होगी वो कुछ भी हो सकता है, हो सकता है अभी अगर हम रियल एनालिसिस में जाएँ तो वहाँ पर वो रियल नंबर, रियल नंबर रहेगा, ठीक है। अदरवाइज वो रियल भी हो सकता है, वो कॉम्प्लेक्स भी हो सकता है, ठीक है, वेक्टर्स भी हो सकते हैं। अच्छा, अब यहाँ पर हम बात करें कि इस सीक्वेंस में कौन-कौन से टर्म हो सकते हैं, ठीक है। ये तो अपना कैसा टर्म है, जनरल टर्म। तो अगर मैंने natural number F one, N की जगह पे क्या रख दिया, वन रख दिया, ठीक है, तो हमारा जो, अ, सीक्वेंस का पहला टर्म आएगा वो आएगा वन अपॉन वन। मैंने टू रखा तो ये कितना आ जाएगा, वन बाई टू। मैंने थ्री रखा तो ये कितना आ जाएगा, वन बाई थ्री। मैंने फोर रखा तो ये कितना आ जाएगा, वन बाई फोर। ओके, अच्छा, अब सीक्वेंस को दिखाया कैसे जाता है, तो इस तरीके से आप लगाओगे, ये नोटेशन होगा सीक्वेंस का, ठीक है। करली ब्रैकेट नहीं लगाएँगे, आपको इस तरीके का ब्रैकेट लगाना होगा और यहाँ आप लिखेंगे one by one comma one by two comma one by three comma one by four dot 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 and so on, ठीक है। एक बात का ध्यान रखेंगे, सीक्वेंस में ऑर्डर को प्रॉपर, जिस ऑर्डर में वो, वो, वो जो एलिमेंट है वो जिस ऑर्डर में है, जहाँ पर है, वो वहीं होना चाहिए। ऐसा नहीं कि ये एफ टू मतलब सेकंड टर्म है ये, तो आप इसको उठा के यहाँ तीसरे की जगह पे नहीं करोगे, ठीक है। तो ये चीज़ का ध्यान रखेंगे कि ऑर्डर इसमें बहुत मायने रखता है, पहले की जगह पे पहला, दूसरे की जगह पे दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, ऐसे आपको रखना पड़ेगा, ठीक है। तो अब इसके नोटेशन क्या होते हैं, तो नोटेशन एक तो ये तरीके से हो जाएगा, दूसरा तरीका होगा कि आप इसके जनरल टर्म को इस तरीके से लिख दो तो ये भी सीक्वेंस के बारे में बात करेगा, या आप ऐसे लिख दो एफ एन, ये भी सीक्वेंस है, या आप ऐसे लिख दो, कभी-कभी एक्स एन भी रिप्रेजेंट करता है अलग-अलग बुक्स में, ठीक है। तो वो, आ, उसमें आपको नहीं समस्या होनी चाहिए, वो नोटेशन है, आप किसी भी तरीके से यहाँ F N, X N, one by N, ठीक है, ये जनरल टर्म में हो गया, ठीक। अच्छा, एक और महत्वपूर्ण बात कि ये ज़रूरी नहीं है कि सारे जो फंक्शन हों, जैसे ये फंक्शन ही तो है, सीक्वेंस क्या है, फंक्शन है, तो ज़रूरी ये नहीं है कि आपको जनरल टर्म हमेशा मिल ही जाए। कोई सीक्वेंस आपको दे दिया जाए तो उसका जनरल टर्म आपको मिल जाए ये भी कोई ज़रूरी नहीं है। जैसे मैं एक एग्जांपल लूँ, zero comma plus one comma minus one comma three two four five eight, मेरे मन में जो जो भी बात आई मैंने यहाँ पर लिख दिया, ठीक है। तो ये, ये भी एक सीक्वेंस है, ठीक है। जो आपके दिमाग में आए, जो भी चीज़ें आपके दिमाग में आए, उसको आप प्रॉपर अरेंजमेंट, अरेंजमेंट ऐसा नहीं कि बड़ा या छोटा बाद में, ऐसे जो मन करे वो आप लिख दो। लेकिन ये चीज़ का ध्यान रखना कि जैसे, जैसे एक मैं एग्जांपल ले लूँ, मैंने लिखा वन टू थ्री फोर, ठीक है, ये मान लो एक सीक्वेंस है, ठीक है। अब मैंने यहाँ लिखा टू वन थ्री फोर, अब आपको लगेगा कि सर ये और ये दोनों सेम सीक्वेंस हैं, तो ये एकदम रॉन्ग है। मैंने बोला ऑर्डर इसमें बहुत मायने रखता है, इसका मतलब ये है कि यहाँ, यहाँ देखो दो जो है वो पहली पोजीशन पे है, ठीक है, और वन क्या है सेकंड पे, यहाँ ये वन पहले पे, ये तो ये एक अलग सीक्वेंस है, ये एक अलग, ऑर्डर मायने रखता है, ठीक है। तो ऑर्डर अगर बदल जाए तो याद रखना वो, वो सीक्वेंस नहीं रह जाएगा। तो आपको यहाँ जो मन करे वो लिखो, ठीक है, बट ये चीज़ का ध्यान रखना कि जैसे आपको बताया जाए उसी ऑर्डर में आपको रखना पड़ेगा, ठीक है। अच्छा, मैं यहाँ एक बात डिस्कस कर रहा था कि किसी भी, अ, सीक्वेंस का हम जनरल टर्म निकाल भी पा सकते हैं, निकाल भी सकते हैं, कभी-कभी निकल जाता है और कभी-कभी नहीं निकलता। लेकिन जो हम ये इस टॉपिक में ये या जो आपके सिलेबस की बात है, वहाँ पर आपको ऐसे क्वेश्चन मिलेंगे जहाँ पर आप आसानी से जनरल टर्म निकाल लोगे, ठीक है। तो आपको ऐसे क्वेश्चन नहीं मिलेंगे कि आप जनरल टर्म ना निकाल पाओ, ठीक है। अ, इतनी बात सबको समझ आ गई होगी, ठीक। अब हम बात करते हैं रियल सीक्वेंस के बारे में, ठीक है। रियल सीक्वेंस क्या होता है, वही बात देखो मैंने बताया था, सीक्वेंस जो होता है वो क्या होता है, F from N to S होता है। एस मतलब कोई भी सेट पे, लेकिन अगर मेरा ये जो रेंज है वो रियल नंबर हो जाए तो यही जो फंक्शन होगा वो हमारा, या यही जो सीक्वेंस होगा वो हमारा कैसा सीक्वेंस हो जाएगा, रियल सीक्वेंस हो जाएगा। मतलब a real sequence is a function whose domain is the set of natural number, है ना, and range is a subset of रियल नंबर, ठीक है, रियल नंबर का वो सबसेट होगा, मतलब F from N to R, ये नोटेशन हो जाएगा हमारे रियल सीक्वेंस का। हम लोगों को इसी के बारे में बात करनी है, तो अपने दिमाग में एक बात सेट कर लो आप, क्या, कि आपको इनपुट जो डालना है रियल एनालिसिस में, रियल सीक्वेंसेस में, वो कैसे नंबर होंगे, नेचुरल नंबर। आपको कोई भी प्रयोग करने होंगे तो आप उसमें कौन सा नंबर डालोगे, नेचुरल नंबर डालोगे। आउटपुट आपको क्या मिलेगा, रियल नंबर मिलेगा। तो आपको रियल नंबर, नेचुरल नंबर ये सब पता होना चाहिए। अच्छा, जिन लोगों को आ, इसमें बेसिक्स में दिक्कत है वो एक काम कर सकते हैं, आ, एक playlist है जिसमें बेसिक करके कुछ playlist का नाम मैंने दिया होगा, जीरो पॉइंट ऐसे, मतलब वो जीरो नंबर दिया है और बेसिक करके playlist है। वहाँ मैंने ग्राफ बताया हुआ है कि अलग-अलग ग्राफ कैसे खींचे जाते हैं, है ना, और ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ ग्राफ्स बताया हुआ है। वहीं पे मैंने सेट एंड रिलेशन बताया हुआ है। वहीं पे मैंने बेसिक टर्म्स और भी होते हैं उनके बारे में डिस्कस किया हुआ है। तो आप वहाँ से देख लोगे तो काफ़ी हद तक यहाँ आपको मदद मिल जाएगी, ठीक है। तो रियल सीक्वेंस क्या होगा, तो एक ऐसा सीक्वेंस होगा जिसका जो डोमेन होगा वो नेचुरल नंबर होगा और जो उसका रेंज होगा वो सबसेट होगा किसका, रियल नंबर का। ओके, ठीक। अच्छा, इसको अपन लोग कोडोमेन बोलते हैं, इतनी तो बात सबको पता होगी, है ना, कि भाई आम, आ, जैसे अब हम लोग उस पे, जैसे मैंने यहाँ ले लिया, सपोज करो एक्स स्क्वायर, ठीक है, मान लो मैंने ये लिया, तो अगर मैंने वन इनपुट डाला, ठीक है, तो मुझे आउटपुट क्या मिलेगा, वन। टू डाला तो क्या मिलेगा, फोर। थ्री डाला तो क्या मिलेगा, नाइन। फोर डाला तो क्या मिलेगा, सिक्सटीन, ठीक है। तो ये जो होते हैं इधर, ये जो सेट होता है इसको अपन लोग बोलते हैं आ, रेंज। ये जो ये ये जितने भी एलिमेंट के ये बनेंगे, ठीक है, इनके सेट को one four nine sixteen dot dot dot, इसको हम लोग बोलते हैं क्या, रेंज बोलते हैं, ठीक है। लेकिन ये रेंज अपने को पता है ये रियल नंबर का, या जनरली मैं बात करूँ नेचुरल नंबर का, है ना, फिलहाल रियल नंबर पे बात करते हैं, तो ये रियल नंबर का सबसेट है। तो ये किसका सबसेट है, ये उसका कोडोमेन कहलाता है, ठीक है। तो रियल नंबर मतलब ये किसमें आता है, कुल मिला के ये किसके अंतर्गत आता है, वो जिसके अंतर्गत ये आएगा या इससे बड़ा सेट या ये जिसका सबसेट होगा वो इसका कोडोमेन कहलाएगा, ये रेंज कहलाएगा। ओके, अच्छा, इतनी बात हम लोगों ने समझा, ठीक है। अब एक और यहाँ टर्म आता है रेंज ऑफ सीक्वेंस, ठीक है। किसी भी सीक्वेंस का रेंज क्या होता है, तो अपने को पता है रेंज जो होता है वो एक सेट होता है, ठीक। तो आ, लिख लेते हैं the set of All distinct term of sequence is called its range. ठीक है, मतलब भाई सेट के बारे में आपको पता होगा कि भाई हम लोग उसमें से अगर रिपीटेड भी होता है तो हम उसके केवल डिस्टिंक्ट टर्म को ले लेते हैं। ठीक है, तो सीक्वेंस में आ, जितने भी डिस्टिंक्ट टर्म होंगे उनके सेट को हम लोग क्या बोलेंगे, रेंज। सपोज करना एक मैंने जनरल टर्म दिया, सपोज करो एक्स एन या एफ ऑफ एफ एन मैंने दे दिया माइनस वन की पावर एन। ठीक है, तो अगर मैं बात करूं इस सीक्वेंस में कौन-कौन से टर्म आएंगे, तो यहाँ पर हम लोग देखें तो यहाँ एन की जगह पे एक बारी वन रखोगे तो क्या आ जाएगा, माइनस वन। ठीक है, टू रखोगे तो क्या आ जाएगा, प्लस वन, फिर थ्री रखोगे माइनस वन, फिर plus one, minus one, plus one, dot dot dot. ठीक है, तो ये, ये तो अपना सीक्वेंस हो गया। ठीक है, सीक्वेंस और रेंज में बहुत अंतर है, ये चीज़ का ध्यान रखना। रेंज एक सेट है और ये जो सीक्वेंस होता है मेरा, ये जो आपको दिख रहा है, ठीक है, सीक्वेंस, यह हो सकता है कि इसमें सेम टर्म बार-बार रिपीट करे, लेकिन जब हम बात करें इसके रेंज की तो इसका रेंज जो होगा, इसका रेंज है केवल माइनस वन और क्या है, वन। इसका रेंज क्या है, माइनस वन और वन। ओके, चलिए अब बात करते हैं कुछ एग्जाम्पल इस पे हम लोग ले लेते हैं। चलिए एक एग्जाम्पल मैंने ले लिया, जनरल टर्म मैंने दिया F N is equal to N upon N plus one. ठीक है, N to R, F from N to R, ये सारी चीज़ें आपको वहाँ दिया रहेगा। तो हम लोग कुछ टर्म निकाल लेते हैं। एफ वन मतलब पहला वाला टर्म क्या आ जाएगा, one upon two, F two क्या हो जाएगा, one upon three, F sorry sorry one upon two यहाँ पे यहाँ रखोगे two upon three, F three क्या हो जाएगा, तो थ्री रखोगे थ्री बाई फोर, ठीक, एफ फोर क्या हो जाएगा, फोर बाई फाइव, ठीक। तो इसका जो सीक्वेंस आएगा वो क्या आएगा, सीक्वेंस क्या हो जाएगा, one by two, two by three, three by four, four by five and so on. ये इसका सीक्वेंस हो गया। अब मैं इसके रेंज के बारे में बात करूं तो इसमें तो सारे डिस्टिंक्ट हैं, इसलिए हम इसके रेंज को भी इसी तरीके से दिखा सकते हैं, लेकिन सबके साथ ऐसा नहीं है, ठीक है।
तो आई थिंक आपको सीक्वेंस के बारे में समझ आ गया होगा, ठीक है। तो सीक्वेंस क्या होता है, F from N to R, ये दिमाग में रखना है, एन मतलब नेचुरल नंबर होना चाहिए, ठीक है। और दूसरा होता है अपना रियल सीक्वेंस, तो, अ, सॉरी रियल, ये रियल सीक्वेंस ही है, ठीक है। और अगर हम बात करें इसके, अ, रेंज ऑफ सीक्वेंस के बारे में, तो रेंज ऑफ सीक्वेंस क्या होता है, तो सीक्वेंस में जितने भी टर्म होते हैं, या हम ये कहें कि डिस्टिंक्ट टर्म का जो सेट बनेगा उसको हम लोग क्या बोलेंगे, रेंज ऑफ सीक्वेंस बोलेंगे, ठीक है। और जो रेंज होगा वो हमेशा रियल नंबर का, रियल नंबर का सबसेट होगा, ठीक है। रेंज जो होगा वो हमेशा सबसेट होगा किसका, रियल नंबर का, ठीक है। अब एक महत्वपूर्ण बात, काफ़ी ध्यान रखने वाली बात है, आज बेसिक क्लास है तो बेसिक एकदम डिस्कस करूँगा, ठीक है। तो जो सीक्वेंस होता है सर वो क्या होता है कि हर पॉइंट पे डिफाइन होना चाहिए। हर पॉइंट का मतलब नेचुरल नंबर, मैं बार-बार कह रहा हूँ अपने को डोमेन में केवल नेचुरल नंबर लेना है, ठीक है। तो sequence should be defined at every point, मतलब सीक्वेंस जो होगा वो हर पॉइंट पे, मतलब सारे जितने भी नेचुरल नंबर है ना उन सब पे वो डिफाइन होना चाहिए। अगर किसी पर भी वो डिफाइन नहीं हुआ तो हम उसको सीक्वेंस नहीं कहेंगे। जैसे मैं एक एग्जांपल लूँ, सपोज करो x n is equal to one upon n minus three, ठीक है, ठीक है। अब म-, मुझे बताना है क्या ये सीक्वेंस फॉर्म करेगा, तो आपका उत्तर होगा नहीं। क्यों नहीं होगा? क्योंकि जब मैं n is equal to three रखूँगा, ठीक है, जब मैं n is equal to three रखूँगा तो ये जो, ये जो फंक्शन होगा वो डिफाइन नहीं होगा। आपको भी पता होगा इन्फिनिटी आने लगेगा ना, तो ये डिफाइन नहीं होगा। तो इस कारण से n is equal to three पर ये फंक्शन डिफाइन नहीं है, इसलिए ये सीक्वेंस नहीं है, it is not a sequence, ठीक है। ओके, बात करते हैं next, just a minute, okay, constant sequence. Constant sequence नाम से ही पता है आपको, है ना, कि मतलब आप इनपुट कुछ भी डालोगे आउटपुट कोई एक सिमिलर रियल नंबर मिलेगा आपको। ओके, आ, मतलब हम कह सकते हैं कि a sequence x n defined by x n is equal to c, और ये c कहाँ बिलोंग कर रहा है, रियल नंबर में बिलोंग कर रहा है, for every n belonging to n, n मतलब नेचुरल नंबर में n बिलोंग कर रहा है, ठीक है, is called कांस्टेंट सीक्वेंस। इसे अपन लोग क्या बोलेंगे, कांस्टेंट सीक्वेंस बोलेंगे, ठीक है। तो अगर मैं बात करूँ x n is equal to, तो क्या आ जाएगा सीक्वेंस में, तो ये हो जाएगा सी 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 सी, है ना। कुछ भी आउटपुट डालोगे आप, इनपुट डालोगे, आपको आउटपुट में C C C same number, same real number मिलेगा, ओके। अच्छा, अगर मैं बात करूँ इसका रेंज की, तो इसका रेंज जो आएगा वो क्या आएगा, सी आएगा, जो कि एक क्या होगा, सिंगलटन सेट होगा, जो कि क्या होगा, एक सिंगलटन सेट होगा, ठीक है। अब अपन लोग बात करते हैं कुछ और इसमें टर्म्स जो कि हमको, अ, फ्रिक्वेंटली आने चाहिए, बाउंडेड एंड अनबाउंडेड सीक्वेंस, ठीक है। बाउंडेड एंड अनबाउंडेड सीक्वेंस, ठीक है। तो बाउंडेड सीक्वेंस किसे कहोगे आप और अनबाउंडेड सीक्वेंस किसे कहेंगे, इसके बारे में हम लोग आइए देख लेते हैं, ठीक है। तो बाउंडेड सीक्वेंस में दो तरीके के अपने को मिलेंगे, एक बाउंडेड एबव होगा, एक बाउंडेड बिलो होगा, ठीक है। तो सबसे पहले हम बात करें बाउंडेड एबव की, ठीक है, बाउंडेड एबव, ठीक है, बाउंडेड एबव सीक्वेंस। तो कोई भी सीक्वेंस बाउंडेड एबव कब होगा, जब उस सीक्वेंस में या उस सीक्वेंस या मुझे कोई एक ऐसा के, कोई भी एक नंबर ऐसा मिल जाए जिससे कि वो सीक्वेंस उस के से, वो सीक्वेंस जो हो वो उस के से क्या हो, हमेशा छोटा हो, ठीक है। ऐसे समझो, मान लो ये आपका एक सीक्वेंस हो गया, यहाँ से यहाँ तक आपके सीक्वेंस हैं, ठीक है। तो हमको एक ऐसा नंबर यहाँ पे मिल जाए जिससे कि ये मिलेंगे तो ढेर सारे, है ना, बट अभी हम लोग इस पे नहीं जाते हैं कि ढेर सारे में क्या होगा कैसे होगा। बस ये समझो कि मान लो ये सीक्वेंस है आपका, इसमें ढेर सारे आपको टर्म्स दिख रहे हैं, ठीक है। अब ये सीक्वेंस, अब मुझे कोई एक ऐसा के मिल जाए जो कि इस सीक्वेंस में इससे बड़ा हो, तो हम क्या कहेंगे कि ये सीक्वेंस क्या है, बाउंडेड एबव है, ठीक है। इसी को बाय डेफिनेशन अगर हम लोग लिखना चाहें तो ये होगा अ सीक्वेंस ए एन या x n is said to be Bounded above if there exist a real number k such that, कैसे के मिलेगा, मान लो इसका एक जनरल टर्म मैंने ले लिया ए एन, ठीक है, तो ए एन मतलब इसी सीक्वेंस का होगा। मैंने क्या बताया कि आपको एक ऐसा के मिलना चाहिए जिससे कि ए, ए एन जो हो वो हमेशा छोटा हो या कभी-कभी बराबर ही हो सकता है कि इसी सीक्वेंस का ही एलिमेंट, अभी एग्जांपल आएँगे, ठीक है। तो ये इससे हमेशा क्या हो, छोटा हो, for every n belonging to N, ठीक है। तो ये अगर ऐसी इस तरीके की कंडीशन कोई सीक्वेंस फॉलो करता है तो हम कहेंगे कि वो सीक्वेंस क्या है, बाउंडेड एबव सीक्वेंस है। इतनी बात समझ आ गई। ऐसा ही बाउंडेड बिलो क्या होगा फिर, Bounded below, sir bounded below आप किसे कहोगे, तो सिंपल सी बात है, सपोज करो ये आपका एक सीक्वेंस हो गया, ठीक है। बाउंडेड बिलो का मतलब आपको नीचे से बाउंड करना है, ठीक है। तो मतलब इस सीक्वेंस में, इस सीक्वेंस, ये जो सीक्वेंस आपको दिख रहा है, इससे छोटा कोई मान लो स्मॉल के, मतलब सारे सीक्वेंस इस नंबर से बड़े हों, सारे सीक्वेंस में, सीक्वेंस के सारे टर्म इस के से बड़े हों, स्मॉल के मैं लूँगा बाउंडेड बिलो के लिए, इससे अगर बड़े हों तो हम कहेंगे ये के जो है वो हमारा क्या कहलाएगा, सॉरी ये सीक्वेंस हमारा क्या कहलाएगा, बाउंडेड बिलो। मान लो ये सीक्वेंस हो गया, ठीक है, और, अ, इस सीक्वेंस का अगर मैं जनरल टर्म बात करूँ ए एन है, ठीक है, तो मेरे को पता है कि ए एन जो है वो हमेशा बड़ा रहेगा या बराबर भी हो सकता है किसके, के के, स्मॉल के, ठीक है। तो अगर ऐसी प्रॉपर्टीज कोई सीक्वेंस फॉलो करता है तो हम कहते हैं कि ये अपना बाउंडेड बिलो है, ठीक है। अगर मैं इसको डेफिनेशन लिखूं जो, आ, आ, हम ये कहते हैं कि अथेंटिक डेफिनेशन होती है या जो जिनको हम लोगों को पता होना चाहिए फ्रिक्वेंटली, ठीक है, तो वो क्या होता है, सिंपल उसी तरीके के कि, आ, आ, if there exist a real number small k such that a n जो हो वो ग्रेटर आर इक्वल हो किसके, स्मॉल के से, for every n belonging to N से, ठीक है। अच्छा, अच्छा, यहाँ जो के होता है, ये बाउंडेड एबव की बात करें तो इसको हम लोग अपर बाउंड कहते हैं। सीधी सी बात है, ऊपर से इसने बाउंड किया और इसको बोलते हैं लोअर बाउंड, ठीक है। जो नीचे बाउंडेड बिलो वाले को क्या बोलेंगे, लोअर बाउंड, नीचे से उसने बाउंड किया सीक्वेंस को और इसने ऊपर से बाउंड किया, ठीक है। अब बात करते हैं कि बाउंडेड सीक्वेंस क्या होगा। हमने बाउंडेड एबव देखा, बाउंडेड बिलो देखा, अब होता है नेक्स्ट हमारा बाउंडेड सीक्वेंस। तो सीधी सी बात है, कोई सीक्वेंस ऐसा हो जो कि बाउंडेड एबव भी हो, बाउंडेड बिलो भी हो। सपोज करो ये मेरा एक सीक्वेंस है, ठीक है, ये जनरल टर्म ए एन है इसका, और ये इधर से ऐसे ढेर सारे मिलेंगे, इनफाइनाइट मेनी आपको बाउंडेड एबव आपको मिलेंगे रियल नंबर्स, ठीक है। मैंने एक कैपिटल के यहाँ से ले लिया और एक मुझे ऐसे यहाँ पर भी आपको ढेर सारे बाउंडेड बिलो आपको रियल नंबर्स मिलेंगे, जो, जो जिसके लिए जो ढेर सारे ऐसे नंबर्स मिलेंगे रियल नंबर जो कि इससे छोटे रहेंगे, ठीक है। मैंने इसमें स्मॉल के ले लिया, ठीक है। तो अगर दोनों चीज़ें साथ में हो तो हम उस सीक्वेंस को बाउंडेड सीक्वेंस कहते हैं। मीन्स टू से ए एन जो हो वो लेस आर इक्वल हो किसके, कैपिटल के से, बट ग्रेटर आर इक्वल हो किसके, स्मॉल के के। तो हम बोलेंगे कि this type of sequence is called bounded sequence. Okay okay, इतनी बात सबको क्लियर हो गई होगी, ठीक। अच्छा, एक एग्जांपल मैं ले जैसे मैंने यहाँ लिखा one comma one by two comma one by three dot dot dot, ठीक। अब इसके बारे में ज़रा ध्यानपूर्वक समझो। नंबर लाइन पे इसको प्लॉट करें हम अगर, तो ये तो जीरो हो गया अपना, और ये क्या है वन, यहाँ वन हो गया। अच्छा, वन बाई टू इसके बीच में आएगा, वन बाई थ्री इसके बीच में आएगा। कुल मिला के, कुल मिला के एक बात मुझे स्पष्ट है कि जितने भी नंबर होंगे, जैसे ये वन है, ये क्या है पॉइंट फाइव, ये क्या है point three three, one by four आएगा पॉइंट टू फाइव, इसी तरीके से चल रहा है। इसका मतलब जितने भी नंबर हैं जीरो और वन के बीच में है, ठीक है। मतलब अपना सीक्वेंस जो है, सपोज करो यहाँ से स्टार्ट हो रहा है और कहाँ तक जा रहा है, यहाँ तक, एक तक, ठीक। तो अग-, अब अगर मैं इसमें बात करूँ कि लोअर बाउंड और अपर बाउंड इसका क्या है, तो एक बात तो हमको क्लियर हो रही है कि मुझे इस सीक्वेंस में, ज़रूरी नहीं है कि सीक्वेंस के बाहर, मैंने यहाँ इक्वलिटी का साइन लगाया है, तो इसका मतलब ये हो सकता है सीक्वेंस में भी कोई एक ऐसा नंबर मिल सकता है जिसके बराबर या जिससे छोटा होगा सीक्वेंस, तो भी हम बोलेंगे कि वो उसका अपर बाउंड है। तो यहाँ आपको दिख रहा होगा कि वन जो है, वन से बड़ा कोई भी इसमें टर्म नहीं है, इसका मतलब वन इसके लिए किसका काम कर रहा है, अपर बाउंड का।
किसका काम कर रहा है? अपर बाउंड का, ठीक है। अच्छा, एक बात आप ध्यान से समझो, जीरो जो होगा, मैंने बोला कि सीक्वेंस किसी एक पर्टिकुलर नंबर या ढेर सारे नंबर से बड़ा होना चाहिए, तो हम बोलेंगे वो, वो नंबर, वो पर्टिकुलर नंबर या वो ढेर सारे नंबर उसके लोअर बाउंड कहलाएँगे। तो सीधी सी बात है, मुझे और इससे पहले, इससे पीछे बहुत से टर्म है, minus one, minus two, minus infinity, बहुत से, माइनस पंद्रह, माइनस बीस, ये सारे, ये सब के सब इससे छोटे होंगे, इस सीक्वेंस के जनरल टर्म मैंने ए एन माना, इससे छोटे होंगे। लेकिन अभी फिलहाल मुझे एक बात स्पष्ट हो रही कि जीरो जो है, जीरो जो है वो मुझे इसके तुरंत बाद वाला छोटा वाला टर्म, मतलब इससे तुरंत पहले का छोटा टर्म दिख रहा है, है ना। यानी कि कह सकते हैं कि ये जो भी सीक्वेंस है वो जीरो से बड़ा है हमेशा, यानी कि जीरो को हम कह सकते हैं लोअर बाउंड है। जीरो क्या है इसका? लोअर बाउंड है। I think इतनी बात सबको अच्छे से क्लियर आउट हो गई होंगी। ओके, तो इस सीक्वेंस में हमको अगर निकालना पड़े अपर बाउंड क्या है, तो अपर बाउंड वन है और इसका लोअर बाउंड क्या है? जीरो। ओके, आ, अब इसी में एक और टर्म आता है हमारा, हम लोगों ने बाउंडेड सीक्वेंस देखा, अब अनबाउंडेड देखते हैं। अनबाउंडेड एबव सीक्वेंस, अच्छा अनबाउंडेड सीक्वेंस कहोगे किसे आप, तो ऐसा सीक्वेंस जो बाउंडेड नहीं होगा। अब अनबाउंडेड एबव का मतलब होगा कि ऊपर से वो बाउंड नहीं रहे, मतलब कोई भी ऐसी वैल्यू उसको मिले ही नहीं जो कि उसको बाहर से बाउंड करें, ठीक है, अनबाउंडेड एबव कहते हैं। ऐसे ही अनबाउंडेड बिलो क्या होगा, तो कोई भी ऐसा नंबर मिलेगा ही नहीं तुमको कि जिससे वो जो सीक्वेंस होगा वो उस नंबर से बड़ा होगा, ठीक है, ऐसा कोई नंबर आपको मिलेगा नहीं। मतलब आ, आप कहोगे कि ढेर सारे नंबर ऐसे आपको दिखेंगे, जैसे आ, या ढेर सारे नंबर इन द सेंस वो मिलेगा नहीं, मिलेगा नहीं कहना ज़्यादा बेटर है, ठीक है। जैसे मैं यहाँ एक एग्जांपल लूँ आपके सामने, मैंने लिखा वन टू थ्री, मतलब ये वाला नेचुरल नंबर, ठीक है, फोर डॉट डॉट डॉट। अब अगर मैं बोलूँ कि इसका बताओ इसका अपर बाउंड क्या है और लोअर बाउंड क्या है, ठीक है, तो आप तुरंत कहोगे कि सर ये जो सीक्वेंस आपको हमको दिख रही है इसमें सबसे छोटा जो टर्म है वो वन है, ठीक है, सारे टर्म वन से क्या है, छोटे हैं या वन के बराबर एक सीक्वेंस है, यानी कि इसका जो लोअर बाउंड है इसका जो लोअर बाउंड है, नीचे से जो इसको बाउंड कर रहा है वो कौन है, वन है। लेकिन आप ध्यान से देखो ये इन्फिनिटी तक बढ़ रही है। कोई भी ऐसा टर्म आप बताओ जिससे ये, ये सीक्वेंस क्या हो जाए, छोटी हो जाए। पंद्रह, तो आपको पता है ये पंद्रह तो इसी सीक्वेंस में आएगा, उससे बड़े ढेर सारे हैं। इसका मतलब ये सीक्वेंस अनबाउंडेड, ऊपर बाहर की तरफ ये अनबाउंडेड है, है ना, अनबाउंडेड एबव सीक्वेंस है। ओके, ऐसे ही अगर मैं माइनस एन ले लूँ, क्या ले लूँ, माइनस एन। आप जरा इस सीक्वेंस में बात करो तो minus one, minus two, minus three, minus four, dot dot dot, ठीक है। मैं नंबर लाइन पे इसको प्लॉट करके आपको दिखाता हूँ। ये जीरो है अपना, ये माइनस वन हो गया, ये माइनस टू हो गया, ये माइनस थ्री हो गया, इसी प्रकार। आप मुझे बताओ वो कौन सा ऐसा नंबर है, ठीक है, जिससे अगर मैं जीरो ना लिखूं अभी फ़िलहाल के लिए, इसमें बताओ कि इसका अपर बाउंड क्या होगा, मतलब इस सीक्वेंस में कौन सा सबसे बड़ा नंबर होगा। तो आप कहोगे सर माइनस वन। जितने भी आपको इधर नंबर दिखेंगे, कुछ भी नंबर होगा वो माइनस वन से छोटा होगा, यानी कि इसका अपर बाउंड तो हमको मिल गया। अपर बाउंड इसका क्या है, माइनस वन है। लेकिन अगर मैं बात करूँ इसके, अच्छा अब कोई कहेगा सर जीरो क्यों नहीं लिए, मैंने बताया कि ढेर सारे अपर बाउंड मिलते हैं, इनफाइनाइट मेनी अपर बाउंड मिलेंगे, ठीक है। अभी इसका नाम मैं दूंगा लीस्ट अपर बाउंड, ठीक है। आ, आप सुप्रीमम बोलते हैं इसको, इन्फीमम आएगा, ग्रेटेस्ट लोअर बाउंड, ठीक है। तो इसके बारे में चर्चा करूंगा। तो एक चीज़ ध्यान रखना, इनफाइनाइट मेनी अपर बाउंड मिलते हैं, इनफाइनाइट मेनी लोअर बाउंड मिलते हैं, अगर मिलेंगे तो। अब यहाँ देखो इसका लोअर बाउंड कोई बताए, कोई एक ऐसा नंबर बताओ जिससे ये सीक्वेंस क्या हो जाए, बड़ी हो जाए, ठीक है। तो ऐसे तो ढेर सारे आपको दिखेंगे ना, और ढेर सारे का मतलब ये तो इन्फिनिटी तक जा रहा है तो कुछ है ही नहीं, तो इस तरफ तो खाली है, इसका मतलब इस ये बाउंडेड अनबाउंडेड बिलो है, नी, नीचे की तरफ ये बाउंडेड नहीं है, ठीक है। ओके, अब हम बात करते हैं अपने आ, एक बहुत महत्वपूर्ण सा थ्योरम है, ठीक है, उसके बारे में चर्चा कर लें। Just a minute. Okay, so theorem है, थ्योरम क्या है sir, a sequence A N is Bounded if and only if there exist a positive real number m such that modulus of a n is less or equal to m for every n belonging to n। ठीक है, अब ये कहना क्या चाह रहा है, इसको दूसरे तरीके से आप, आपको पता होगा कि आ, अगर कभी ऐसा लिखा रहे कि mod of x is less or equal to k, तो हम यहाँ कहते हैं कि जो x होगा वो क्या होता है, लेस देन के होता है and greater or equal to किसके होता है, माइनस के से। ठीक है, इनइक्वलिटी जो आप लोगों का टॉपिक है फर्स्ट जो वीक में पढ़ाया जाएगा वो इनइक्वलिटी, क्योंकि हर जगह आने वाली है इनइक्वलिटी। ठीक है, इनइक्वलिटी फंक्शन हर जगह पूरा भरा पड़ा है, मैथमेटिक्स तो फंक्शन ही है, है ना, तो और इनइक्वलिटी तो हर बार ही आएगी, तो ये ये टर्म आपको पता होना चाहिए कि मॉड ऑफ एक्स। तो ये सीक्व-, ये थ्योरम ये कहता है कि अगर कोई सीक्वेंस बाउंडेड है, ठीक है, इफ एंड ओनली इफ एक positive number m real number इस प्रकार मिलेगा कि उस सीक्वेंस का आप मॉड्यूल, मतलब जनरल टर्म का आप मॉड्यूलस निकालो और उस एक पॉजिटिव रियल नंबर से अगर वो छोटा हो जाए, समझना, आपको कोई सीक्वेंस मिल जाएगा, अगर आपने उसका मॉड्यूलस निकाला और मॉड्यूलस किसी एक रियल नंबर से, किसी एक पॉजिटिव रियल नंबर से, पॉजिटिव याद रखना, पॉजिटिव रियल नंबर से वो मॉड्यूलस छोटा हो जाएगा, तो आँख बंद करके आप उसको बोलना कि वो सीक्वेंस कैसा सीक्वेंस है, बाउंडेड। आपको देखने की ज़रूरत ही नहीं है कि वो अब वो बाउंडेड एबव उसका दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है, आपको निकालने की ज़रूरत नहीं है। आप उसका मॉडुलस निकालो और मॉडुलस अगर किसी एक पॉजिटिव रियल नंबर से, किसी स्पेसिफिक पॉजिटिव रियल नंबर से छोटा हो गया तो तुरंत आप उसको कहोगे कि वो सीक्वेंस क्या है, बाउंडेड। तो क्वेश्चन आएँगे आपको, तो ये मदद कर देगा। ठीक है, यानी कि अगर मैं इस टर्म में इसको लिखना चाहूँ तो इसको लिख सकता हूँ क्या, a n is less or equal to capital M and greater or equal to minus M. बोलो हाँ या ना, सही है? ठीक है, आ, ओके। अब अपन लोग बात करते हैं सुप्रीमम और इन्फीमम की। सुप्रीमम और इन्फीमम, ठीक है। अच्छा, सुप्रीमम को सर क्या कहते हैं, तो सुप्रीमम को अपन लोग कहते हैं, देखो सुप्रीमम ऐसे याद रखो, सुप्रीमम मतलब बड़ा, बड़ा मतलब ऊपर वाला है ना, तो अपर बाउंड, सुप्रीमम अपर से याद रखना, सुप्रीमम अपर बाउंड, ठीक है। और इन्फीमम मतलब नीचे, मतलब लोअर बाउंड, अब आप मुझे बताओ एक बात, आप अगर अपर बाउंड में जाओगे तो अपर बाउंड तो इनफाइनाइट में नहीं होंगे, ढेर सारे होंगे। उसमें आप किसके बारे में बात करोगे? जो सबसे पहले दिखेगा, है ना, सबसे पहले मतलब सबसे छोटा जो होगा वो अपर बाउंड, क्योंकि सबसे बड़ा तो बहुत बड़े-बड़े होंगे, इनफाइनाइट में नहीं होंगे। इसलिए सुप्रीमम की जब बात करेंगे तो कैसा अपर बाउंड होगा, सबसे छोटा वाला, उसके बारे में बात करनी होगी, तो उसे बोलेंगे लीस्ट अपर बाउंड। और इन्फिमम के बारे में जब बात करेंगे तो सीधी सी बात है कि उससे छोटे तो ढेर सारे मिलेंगे, इनफाइनाइट में नहीं। लोअर बाउंड क्या होंगे, इनफाइनाइट में लोअर बाउंड सीक्वेंस मिलेंगे, तो वहाँ मेरे को सबसे बड़ा देखना होता है, ग्रेटेस्ट लोअर बाउंड। वो क्या होगा, ग्रेटेस्ट लोअर बाउंड, ठीक है। मतलब कुल मिला के ये आपका सीक्वेंस है, ठीक है, और ये आपके ढेर सारे अपर बाउंड हैं और ये आपके ढेर सारे लोअर बाउंड हैं, ओके। अब इस लोअर बाउंड में, इस अपर बाउंड में मुझे ऐसा अपर बाउंड ढूंढना है जो सबसे छोटा होगा, जिसे हम बोलेंगे लीस्ट अपर बाउंड, यानी कि सुप्रीमम, सुप्रीमम। और इस अप-, लोअर बाउंड में मुझे ऐसा बाउ-, लोअर बाउंड चुनना है जो सबसे बड़ा हो, क्योंकि इधर तो बढ़ते चलेंगे ना, इधर वाले टर्म, तो सीधी सी बात है ये वाला इससे, ये वाला, ये वाला इस वाले से बड़ा होगा, ये वाला इससे, मतलब इसमें सबसे बड़ा ये है, तो ये होगा अपना ग्रेटेस्ट लोअर बाउंड यानी कि इन्फिमम, ठीक है। तो सीक्वेंस में हम लोगों ने इन सारी चीज़ों को देखा, ठीक है, कि, आ, सुप्रीमम इन्फिमम क्या होगा। तो लोअर बाउंड में इन्फिमम क्या होता है, तो ढेर सारे लोअर बाउंड इनफाइनाइट में नहीं मिलेंगे, उसमें जो सबसे बड़ा होगा वो इन्फिमम, और ढेर सारे इनफाइनाइट में नहीं अपर बाउंड मिलते हैं सीक्वेंस में, अगर मिल रहे होंगे तो, ठीक है। तो ऐसे केस में जो सबसे छोटा होगा वही अपर बाउंड को आपको क्या कहोगे, आप उसको सुप्रीमम कहोगे, ठीक है। तो आज की क्लास में इतना ही। नेक्स्ट क्लास में हम लोग डाइवर्जेंस, कन्वर्जेंस सीक्वेंस क्या होते हैं इसके बारे में करेंगे, ठीक है। और एप्सिलॉन वाला बेसिक कंसेप्ट से, बेसिक डेफिनेशन से निकालेंगे, कॉची सीक्वेंस के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है, वो हम लोग नेक्स्ट क्लास में पढ़ेंगे। तो आज के लिए जुड़ने के लिए आप लोगों का बहुत-बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।